Assalamalaikum Dosto, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में हम सऊदी अरब की कुछ बड़ी और इम्पोर्टेंट जो अपडेट आ रही है वो आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप तमाम दोस्तों से हमेशा की तरह एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को भी इससे लाइक कर दें। जो दोस्त चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें। सबसे पहली खबर आप लोगों के साथ शेयर करते हैं कि सऊदी मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की तरफ से एक अपडेट दी गई है। इसमें बताया गया है कि अगर आपके पास कोई ऐसा एसएमएस आता है जिसमें आपको इनाम का लालच दिया जाता है और उस एसएमएस का मकसद सिर्फ ये है कि आपकी जो पर्सनल जानकारी है वो पूछी जा सके, तो ऐसे एसएमएस का बिल्कुल भी आपको जवाब नहीं देना है। बताया गया है कि इस तरह का अगर आपके पास एसएमएस आता है तो इसकी कंप्लेन आप कर सकते हैं। जो आपके आसपास पुलिस स्टेशन है वहां पर जाकर इसकी आप कंप्लेन कर सकते हैं, या फिर आप मक्का मुकरमा, रियाद, अल शर्किया के इलाके में मौजूद हैं तो आप 911 पर कॉल करके इसकी कंप्लेन कर सकते हैं, या फिर सऊदी अरबिया के बाकी इलाकों में आप मौजूद हैं तो आप 99 पर कॉल करके इसकी कंप्लेन कर सकते हैं। इसके साथ अगली अपडेट ये है कि किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट रियाद की प्रशासन ने कहा है कि रियाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर जो फ्लाइटों का शेड्यूल है वो चेंज किया गया है। टर्मिनल 2 से टर्मिनल 3 और 4 पर इंटरनेशनल फ्लाइटों को जो है वो ट्रांसफ़र कर दिया गया है। बताया गया है कि 4 दिसंबर को Abu Dhabi, Bahrain, Beirut, Oman और कुवैत के लिए सऊदी अरबिया से जो फ्लाइटें हैं वो टर्मिनल 4 से रवाना होंगी, जबकि 5 दिसंबर से दुबई, काहिरा वगैरह के लिए जो फ्लाइटें हैं वो रवाना होंगी, जबकि 6 दिसंबर से सभी इंटरनेशनल जो फ्लाइटें हैं वो टर्मिनल 4 से रवाना होंगी। इसके साथ ही बताया गया है कि फ्लाई एडल की जो फ़्लाइट है वो 7 दिसंबर से टर्मिनल 3 से रवाना होगी, जबकि फ्लाई, अ, फ्लाई नास की जो फ़्लाइट है वो 8 दिसंबर से टर्मिनल 3 से जो है वो रवाना होगी, जबकि स्काई टीम एतिहाद की जो फ़्लाइटें होंगी ये 8 दिसंबर से टर्मिनल 3 से रवाना होंगी। तो जिस भी फ़्लाइट से आप सफ़र कर रहे हैं आप उस फ़्लाइट के बारे में पता कर लें कि वो फ़्लाइट जो है वो कौन से टर्मिनल से रवाना होने वाली है, उसके बाद ही आप एयरपोर्ट का सफ़र करें। इसके अलावा अगली अपडेट ये है कि जद्दा बलदिया की टीम ने एक रेस्टोरेंट के खिलाफ ज़बरदस्त कानूनी कार्रवाई की है। अपडेट के मुताबिक बताया यह गया है कि इस रेस्टोरेंट में जो खाने पीने के सामान बेचे जा रहे थे उसको एक पुराने घर में जो है वो तैयार किया जा रहा था, यानी एक पुराने घर का इस्तेमाल खाने पीने के सामान को तैयार करने और वहाँ पर खाने पीने का सामान रखने के लिए जो है वो किया जा रहा था। और घर में साफ़ सफाई का भी अच्छा इंतज़ाम नहीं था, यानी साफ़ सफाई भी नहीं थी और भी जो रूल्स रेगुलेशंस होते हैं उसकी भी पाबंदी नहीं की जा रही, जिसकी वजह से बलदिया की टीम ने इस रेस्टोरेंट के खिलाफ ज़बरदस्त कानूनी कार्रवाई जो है वो की है।
इसके साथ अगली अपडेट यह है कि सऊदी अरब ने 12 दिनों में 17 लोगों को फांसी की सज़ा दी है। अपडेट के मुताबिक बताया यह गया है कि सऊदी अरब जो सऊदी अरबिया के अंदर ड्रग्स का कारोबार करते हैं, ड्रग्स की स्मगलिंग करते हैं, ऐसे लोगों को फांसी की सज़ा जो है वो अब देना शुरू कर दी है। बताया गया है कि जिन लोगों को फांसी दी गई है इसमें ज़्यादातर लोगों का ताल्लुक जो है वो बाहर देशों से यानी गैर मुल्की हैं जिनको जो है वो फांसी दी गई है। और बताया गया है कि इस साल अब तक सऊदी अरब ने 144 लोगों को फांसी की सज़ा दी है या यूँ कह लें कि मौत की सज़ा जो है वो दी है। इसके साथ अगली अपडेट ये है, जैसा कि आप सामने स्क्रीन पर एक वीडियो क्लिप जो है वो देख सकते हैं। जैसा कि कल रात में 10 बजे से सऊदी अरबिया और मैक्सिको का मैच था और सऊदी अरब ने आखिरी सेकंड पर एक गोल जो है वो कर लिया, जिसकी वजह से मैक्सिको की जो टीम है वो अब आगे नहीं जा सकती है, उसका जो सफ़र है वो ख़त्म हो गया। यानी कि आखिरी सेकंड पर वो गोल नहीं होता तो शायद मैक्सिको की जो टीम है वो आगे जा सकती थी, जिसको लेकर एक उस मैक्सिको का जो फ़ैन है उसने अपनी जो टीवी वगैरह है उसको ही फोड़ दिया। जैसा कि आप सामने स्क्रीन पर जो देख सकते हैं। जैसा कि आपको बताइए कि जो प्रशंसक होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाते हैं अगर उनकी टीम हारती है या फिर कोई गलत हो जाता है टीम के साथ, तो फिर उनको काफ़ी ज़्यादा ठेस पहुंचता है और इस पर लोग जो है वो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा भी होते हैं। लोग आपस में लड़ाई झगड़े कर लेते हैं, कुछ लोग टीवी वगैरह जो है वो फोड़ देते हैं। तो इस तरह की चीज़ें जो है वो अक्सर देखने को मिलती रहती हैं। तो दोस्तों ये थी आज की सऊदी अरबिया की कुछ ज़रूरी खबर, ज़रूरी जानकारी जो आप लोगों के साथ शेयर कर दी गई। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो, ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो। अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जरूर जाएं और जो दोस्त चैनल पर नए हैं उन तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें। वीडियो देखने का दोस्तों बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जब तक रखिए अपना ख्याल, रखें, खुदा।